नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी रीट अभ्यर्थियों का आपके अपने YouTube channel Kuchaman online classes में। दोस्तों आज हम देख रहे हैं रीट का मॉडल पेपर नंबर 12। दोस्तों इससे हमने इससे पहले हमने 11 मॉडल पेपर देख लिए हैं, जिनकी लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, जहां से जाकर आप सभी को देख सकते हैं दोस्तों। और दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, इसके अंदर हम छह सब्जेक्ट देखेंगे: मनोविज्ञान, हिंदी, संस्कृत, विज्ञान, गणित और जीके। ये छह सब्जेक्ट इस मॉडल पेपर में देखेंगे, साथ में देखेंगे शिक्षण विधियां। इसलिए आप अगर वीडियो पर आ गए हैं तो आज का मॉडल पेपर जरूर देख लें दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चनों के साथ ये मॉडल पेपर रहेगा। और दोस्तों मेरा मकसद है कि जो मॉडल पेपर मैं करवाऊंगा उनसे ही आपको अधिकतर क्वेश्चन मिल जाएंगे दोस्तों। इसलिए एक बार आप मॉडल पेपर को जरूर देखें और रीट के अभ्यर्थियों के पास, चाहे रीट लेवल फर्स्ट हो चाहे रीट लेवल सेकंड हो, क्योंकि जो सब्जेक्ट मैं लेकर आ रहा हूं ये दोनों सब्जेक्ट आपके दोनों लेवल के अंदर मिल जाएंगे। इसलिए आप अधिक से अधिक शेयर करके चैनल का सपोर्ट करें और अधिक से अधिक साथियों को अपने साथ यहां पर जोड़े दोस्तों। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। सबसे पहले देखेंगे मनोविज्ञान के क्वेश्चन दोस्तों। आप क्वेश्चन देखते जाइए, आंसर का कमेंट करते जाइए। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। शिक्षा का अर्थ है व्यवहार का अध्ययन करना, व्यवहार का शुद्धिकरण, व्यवहार को बनाना, व्यवहार में कुशलता लाना। बात किसकी हो रही है? शिक्षा की। तो शिक्षा का क्या अर्थ होता है दोस्तों? शिक्षा का अर्थ होता है व्यवहार का शुद्धिकरण। ऑप्शन नंबर दो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो की ओर। मनोविज्ञान है क्या है? व्यवहार का अध्ययन करना, व्यवहार का शुद्धिकरण करना, व्यवहार को बनाना, व्यवहार में कुशलता लाना। तो दोस्तों मनोविज्ञान होती है व्यवहार का अध्ययन करना। ऑप्शन एक नंबर सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। मन मनोविज्ञान में शिक्षा शब्द किसने जोड़ा? थोरनडाइक ने, रूसो ने, प्लेटो ने, अरस्तु ने। तो बात किसकी हो रही है कि मनोविज्ञान है उसके अंदर शिक्षा शब्द किसने जोड़ा था? किसने जोड़ा था? थोरनडाइक ने। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चार की ओर। मनोविज्ञान में शिक्षा शब्द का सूत्रपात किसने किया? थोरनडाइक ने, रूसो ने, प्लेटो ने, अरस्तु ने। शिक्षा शब्द तो थोरनडाइक ने जोड़ा था, सूत्रपात किसने किया था? किसने किया था दोस्तों? रूसो ने। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की ओर।
मनोविज्ञान को मन रहित विज्ञान का है वॉटसन ने, स्किनर ने, विलियम जेम्स ने, विलियम वुंट ने। तो मनोविज्ञान को मन रहित विज्ञान किसने कहा था दोस्तों? वॉटसन ने। ऑप्शन एक नंबर सही रहेगा। चलते हैं छह नंबर क्वेश्चन की ओर। मनोविज्ञान शब्द के जनक है रूसो, अरस्तु, रुडोल्फ गोइकर या प्लेटो। तो कौन है दोस्तों मनोविज्ञान शब्द के जनक? कौन है दोस्तों? रुडोल्फ गोयल की। ऑप्शन नंबर तीन आपका सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सात की ओर। मनोविज्ञान का जनक है अरस्तु है, सॉरी रूसो है, अरस्तु है, रुडोल्फ गोयल की है या प्लेटो है? कौन है दोस्तों? तो मनोविज्ञान का जनक किसे कहा जाता है? अरस्तु को कहा जाता है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर नौ की ओर। नौ नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, शिक्षा को द्विमुखी प्रक्रिया किसने कहा है? जॉन एडम्स ने, जॉन ड्यूवी ने, अरस्तु ने, सुकरात ने। तो शिक्षा को द्विमुखी प्रक्रिया किसने कहा था दोस्तों? जॉन एडम्स ने। ऑप्शन नंबर एक आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर दस की ओर। शिक्षा को त्रिमुखी किसने कहा? जॉन एडम्स ने, जॉन ड्यूवी ने, अरस्तु ने, सुकरात ने। तो दोस्तों द्विमुखी तो जॉन एडम्स ने कहा था, त्रिमुखी कहा था जॉन ड्यूवी ने। ऑप्शन नंबर दो आपका यहां पर सही रहेगा। अब दोस्तों आगे हम देखेंगे हिंदी के क्वेश्चन। हिंदी के क्वेश्चन में चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। शहर की तरह दहाड़ने वाले आप भिग्गी बिल्ली कैसे बन गए? रेखांकित पदबंध है विशेषण पदबंध, संज्ञा पदबंध, सर्वनाम पदबंध, क्रिया पदबंध। शेर की तरह दहाड़ने वाले आप बिग्गी बिल्ली कैसे बन गए? तो कौन सा पदबंध है? सर्वनाम पदबंध है दोस्तों। चलते हैं बारह नंबर क्वेश्चन की ओर। अब तो हम से चला जा रहा है, रेखांकित पदबंध है, संख्या पदबंध, सर्वनाम पदबंध, क्रिया पदबंध या क्रिया विशेषण पदबंध। तो कौन सा पदबंध है दोस्तों यहां पर? क्रिया पदबंध है दोस्तों। ऑप्शन स आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। संहार में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? हार, सन, सम, स। संहार में कौन सा उपसर्ग है दोस्तों? तो कौन सा है? सम है, संहार होगा दोस्तों यहां पर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। गौड़ी रीति में किस गुण का समावेश है? ओज, माधुर्य, प्रसाद, कोई नहीं। तो गौड़ी रीति में किस गुण का समावेश है दोस्तों? ओज गुण का समावेश है। चलते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन की ओर। बाल्टी चाबी किस भाषा के शब्द है? अरबी, फारसी, पुर्तगाली, उर्दू।
तो बात हो रही है बाल्टी और चाबी शब्द, तो किस भाषा के हैं? ये पुर्तगाली भाषा के शब्द है दोस्तों। चलते हैं सोलह नंबर क्वेश्चन की ओर। मोहन सुंदर बालक है, मैं बालक क्या है? संज्ञा है, सर्वनाम है, विशेषण है, विशेष्य है। क्या है दोस्तों? मोहन सुंदर बालक है, इसके अंदर बालक क्या है दोस्तों? बालक एक विशेष्य है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्रह की ओर। राधा रति के समान सुंदर है, मैं अलंकार है। रूपक अलंकार, उत्प्रेक्षा अलंकार, उपमा अलंकार, यमक अलंकार। राधा रति के समान सुंदर है, इसके अंदर कौन सा अलंकार होगा दोस्तों आपके? इसके अंदर होगा उपमा अलंकार। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह, शिक्षण विधियों का क्वेश्चन रहेगा दोस्तों। मूल्यांकन में निष्पक्षता बनाए रखने के लिए प्रश्न होने चाहिए। लघुत्तरात्मक प्रश्न, अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, वस्तुनिष्ठ प्रश्न, निबंधात्मक प्रश्न। तो दोस्तों बात हो रही है मूल्यांकन में निष्पक्षता की, तो कैसे प्रश्न होने चाहिए आपके? वस्तुनिष्ठ प्रश्न होने चाहिए दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस की ओर। साहचर्य विधि का आविष्कार किया था हर्बर्ट ने, मोंटेसरी ने, हंटर ने, डेविड ने। तो साहचर्य विधि का आविष्कार किसने किया था? किसने किया था दोस्तों? मोंटेसरी विधि, मोंटेसरी ने किया था। चलते हैं बीस नंबर क्वेश्चन की ओर। व्याकरण की शिक्षा का आरंभ कब करना चाहिए? बालक के स्कूल, बालक के स्कूल आने पर, वाचन पर अधिकार होने पर, भाषा पर अधिकार होने पर या लेखन पर अधिकार होने पर। तो बात हो रही है व्याकरण की शिक्षा का आरंभ कब करना चाहिए? कब करना चाहिए? भाषा पर अधिकार होने पर करना चाहिए दोस्तों। अब आगे हम देखेंगे संस्कृत के क्वेश्चन। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, प्रीत्यते विद्युत विधिवत है इति प्रकृति प्रत्यय धातु प्रातिपदिक। तो प्रत्ययते विधिवत है इति, राइट आंसर ऑप्शन ब रहेगा प्रत्यय दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। शानच प्रत्यय धातु भी सहयोजते, परस्मैपदी, आत्मनेपदी, उभयपदी, त्रिभी। तो सानच प्रत्यय धातु भी सहयोजते, सही आंसर आत्मनेपदी, ऑप्शन ब सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। गम प्लस अनियर भवती, गमनीय, गच्छनीय, गानीय, गंतव्य। शब्द क्या दिया है दोस्तों आपको? गम प्लस अनियर, राइट आंसर गमनीय, ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस की ओर।
जन प्लस वुल भवति, जानक, जनक, गणक, जनन। तो सही आंसर रहेगा आपका जनक, ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। दह प्रत्ययांत शब्द भवति, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, नपुंसकलिंग, त्रिषु। तो दोस्तों राइट आंसर आपका रहेगा पुल्लिंग, ऑप्शन ए सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की ओर। सात सूत्रेण निष्पादित पदम निष्कृष्ट है वागीश संष्ट है प्रश्न है। तो 26 नंबर क्वेश्चन है आपका। 26 नंबर क्वेश्चन क्या है आपका दोस्तों? सात सूत्रेण निष्पादितम पदम प्रश्नम, ऑप्शन ग सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 27 की ओर। 27 नंबर क्वेश्चन है, अहन नित्यस्यम पदांते स्यात् अहम अहन इति च। तो दोस्तों यहां पर अहन ख ऑप्शन आपका सही रहेगा। आगे हम देखेंगे तीन क्वेश्चन संस्कृत शिक्षण विधियों से। पहले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, यह 28 नंबर क्वेश्चन है हमारा। पद्य पाठ योजनायाम कीदृशा प्रश्ना न भवन्ति? सौदृश्यानुभूति प्रश्न, केंद्रीय भविष्य प्रश्न, तुलनात्मक प्रश्न, विचार विश्लेषणात्मक प्रश्न। पद्य पाठ योजना से कीदृशः प्रश्न न भवन्ति? तो ऑप्शन डी आपका सही रहेगा, विचार विश्लेषणात्मक प्रश्न। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 29 की ओर। छात्राणाम ज्ञान विस्तार है क्रियन्ते, अन्वेषण प्रश्न, केंद्रीय बोध प्रश्न है, मूल्यांकन प्रश्न है, पुनरावर्ती प्रश्न है। तो 29 नंबर क्वेश्चन अन्वेषण प्रश्न आपके सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 30 की ओर। पाठ योजनायाम पूर्व ज्ञान से तात्पर्यम अस्ति, पूर्व दिशाया ज्ञानम, पूर्व देशस्य ज्ञानम, पूर्व कक्षाया ज्ञानम, भारत देशस्य ज्ञानम। पाठ योजनायाम पूर्व ज्ञान से तात्पर्यम अस्ति, तो पूर्व कक्षाया ज्ञानम, ऑप्शन से आपका सही रहेगा। अब आगे हम देखेंगे विज्ञान के क्वेश्चन, साइंस के क्वेश्चन दोस्तों। चलते हैं पहले क्वेश्चन की ओर। वोल्ट मीटर का नेट प्रतिरोध अधिक होना चाहिए क्योंकि यह बहुत ज्यादा गर्म न हो जाए, ये अतिरिक्त धारा नहीं खींचता है, ये विभवांतरों को नाप सके, ये नापे जाने वाले विभवांतरों सुप्रेक से परिवर्तन नहीं करता। बात किसकी हो रही है? वोल्ट पर मीटर का नेट प्रतिरोध अधिक होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? ये नापे जाने वाले विभवांतर में सुप्रेक से परिवर्तन नहीं करता है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 32 की ओर।
साबुन के बुलबुले को श्वेत प्रकाश से आलोकित करने पर उसमें रंगों का कारण है विवर्तन, प्रकीर्णन, विक्षेपण, व्यक्तिकरण। क्या कारण है दोस्तों? तो कारण होता है व्यक्तिकरण का। ऑप्शन डी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 33 की ओर। पाश्चन श्रेणी की दूसरी रेखा इलेक्ट्रॉन के निम्न कक्षीय संक्रमण से संबंध है। पांचवें से तीसरे कक्ष, तीसरे से सॉरी चौथे से तीसरे कक्ष, पांचवें से पहले कक्ष, अनंत से तीसरे कक्ष। तो बात किसकी हो रही है? पाश्चन श्रेणी की दूसरी रेखा इलेक्ट्रॉन में निम्न कक्षीय संक्रमण से संबंध। तो यहां पर रहेगा पांचवें से तीसरे कक्ष में। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 34 की ओर। परमाणु भट्टी में नियंत्रक छड़ें बनी होती है यूरेनियम की, ग्रेफाइट की, कैडमियम की, प्लेटो प्लूटोनियम की। किसकी बनी होती है नियंत्रक छड़े दोस्तों? तो किसकी बनी होती है? कैडमियम की। ऑप्शन सी है वो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की ओर। एक ट्रांजिस्टर में, एक ट्रांजिस्टर की बात हो रही है दोस्तों, एक पीएन संधि तथा एक अवक्षेप परत होती है, एक पीएन संधि तथा दो अवक्षेप परत होती है, दो पीएन संधि तथा दो अवक्षेप परत होती है, दो पीएन संधि तथा दो अवक्षेप परत होती है दोस्तों। तो दोस्तों बताइए सही आंसर क्या रहेगा। यहां पर दोस्तों सी और डी आपके समान है दोनों, तो इनमें से एक चॉइस कर लो आप, डी को हटा दो। अब कमेंट कर दो जल्दी से क्या राइट आंसर रहेगा 35 नंबर क्वेश्चन का। तो सही आंसर सी रहेगा, एक ट्रांजिस्टर में दो पीएन संधि तथा दो अवक्षेप परत होती है दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 36 की ओर। विद्युत धारा का मात्रक है एम्पियर, ओम, वोल्ट, वाट। क्या होता है विद्युत धारा का मात्रक? जल्दी से बताओ दोस्तों 36 नंबर क्वेश्चन। तो दोस्तों विद्युत धारा का मात्रक होता है एम्पियर। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 की ओर। संपीड़ित प्राकृतिक गैस सीएनजी का मुख्य घटक है मेथेन, एथेन, प्रोपेन, ब्यूटेन। क्या होता है सीएनजी का मुख्य घटक? क्या होता है दोस्तों सीएनजी का मुख्य घटक? मेथेन। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं 38 नंबर क्वेश्चन की ओर। परिवर्तन का नियमों के अनुसार आपतन कोण परिवर्तन कोण के बराबर होता है। आपतन कोण परिवर्तन कोण का 4 गुना होता है। आपतन कोण परिवर्तन कोण का दुगुना होता है। आपतन कोण परिवर्तन कोण का आधा होता है। क्या होता है दोस्तों? तो आपतन कोण होता है वो परिवर्तन कोण का आधा होता है दोस्तों। डी ऑप्शन आपका, सॉरी सॉरी दोस्तों, बराबर होता है दोस्तों, सॉरी मिस्टेक हो गया दोस्तों। आपतन कोण है वो परिवर्तन कोण के बराबर होता है दोस्तों। ऑप्शन ए आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनचालीस की ओर। विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक है वाट, कुलाम, एम्पियर, किलोवाट घंटा। बात हो रही है विद्युत ऊर्जा का, तो विद्युत ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक होता है किलोवाट घंटा, के डब्ल्यू एच दोस्तों। चलते हैं चालीस नंबर क्वेश्चन की ओर। जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उस माध्यम को क्या कहा जाता है? अपवर्तन, परावर्तन, दोनों, इनमें से कोई नहीं। तो क्या कहा जाता है दोस्तों? जब प्रकाश है वो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करता है तो उसको अपवर्तन कहा जाता है। अब दोस्तों आगे हम देखेंगे गणित के दस क्वेश्चन दोस्तों। नॉर्मल में व्याख्या आपको बता दूंगा और बाकी आपको सोल्व करना है। अगर आपको आंसर मिल जाता है तो ठीक, वरना कमेंट करना, मैं पूरा आंसर आपको भेज दूंगा। हाँ, नॉर्मल में आपको टिप्स दे दूंगा जिससे आप आंसर निकाल सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों इकतालीस नंबर क्वेश्चन है, सबसे छोटी विषम अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या सबसे छोटी लेकिन विषम, विषम अभाज्य संख्या सबसे छोटी होती है, वो कौन सी होती है? तीन होती है। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर बयालीस की ओर। बयालीस नंबर क्वेश्चन है, पांच संख्याओं का योग है दो सौ चालीस, इनमें से प्रथम दो संख्याओं का योग दिया आपको तीस, यानी औसत दिया है तीस, और अंतिम दो संख्याओं का आपको औसत दिया है सत्तर। तो तीसरी संख्या, तो दो को तीस से गुणा करोगे साठ, दो को सत्तर से गुणा करोगे एक सौ चालीस, एक सौ चालीस और साठ हो जाएंगे दो सौ, तो ये चार संख्या आ जाएगी। तो दो सौ चालीस में से चालीस को आप दो सौ को घटाओगे तो चालीस। ऑप्शन सी आपका यहां पर सही रहेगा। आप आसानी से सोल्व करो, पता चल जाएगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की ओर। एक समूह में विद्यार्थियों के औसत अंक तिरसठ है, इनमें से तीन के प्राप्तांक अठहत्तर, उनसठ और अड़तालीस है, तो छह छह विद्यार्थियों के औसत अंक होंगे। सबसे पहले कुल कितने विद्यार्थी बताए यहां पर? नौ बताए, छह तो ये रहे और तीन ये रहे। नौ विद्यार्थी इंटू तिरसठ को गुणा करके कुल औसत निकाल लो, फिर इन तीनों को जोड़कर जो योग आए उसमें से कम कर लो और फिर उसमें छह का भाग दे दो, आपका औसत आ जाएगा ऑप्शन सी तैयालीस दोस्तों, सॉरी बासठ दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस की ओर। एक व्यक्ति के पास पांच रुपए, दस रुपए, बीस रुपए के नोटों के रूप में कुल धनराशि पंद्रह सौ पचहत्तर है तथा प्रत्येक प्रकार के नोटों की संख्या समान है, उसके पास कुल कितने नोट है दोस्तों? तो दोस्तों प्रत्येक नोट बराबर है, तो पहली बात तो यहां पे जो आप संख्या उठा रहे हो उसमें तीन का भाग पूरा पूरा जाना चाहिए। नोट कर लो, एक सौ पचास में जा रहा है दोस्तों, 145 में नहीं जा रहा, 140 में नहीं जा रहा, 135 और 50। तो आप गुणा करो, 35, 35 में अगर आप तीन का भाग दोगे तो 45 आएंगे और 50 में भाग दोगे 100 में 50 आएंगे। अब 45 और 50 से बारी बारी गुणा करके निकाल लो, आपका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी यहां पर। तो राइट आंसर आपका क्या आएगा यहां पर, ऑप्शन बी 135। दोस्त चलते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की ओर। एक 80 मीटर ऊंचे गोल खंभे पर एक बंदर एक मिनट में, एक मिनट में पांच, पांच मीटर चढ़ता है, लेकिन दूसरे मिनट में वो 2 मीटर नीचे फिसल जाता है। 5 मीटर चढ़ता है, 2 मीटर फिसलता है 2 मिनट में। तो मतलब 2 मिनट में वो कितना चढ़ रहा है, 2 मिनट में वो चढ़ रहा है मात्र 3 मीटर दोस्तों। तो खंभे के ऊपरी सिरे तक जाने में कितना समय लगेगा, 80 मीटर कुल है। तो आप अनुमान लगा लो दोस्तों कितना लगेगा, उसको आप गुणा करते जाओ करते जाओ। 3 मीटर दो, दो मिनट में चढ़ रहा है, 6 मीटर कितने में चढ़ेगा, 4 मिनट। इसी प्रकार आप देखते जाओ देखते जाओ देखते जाओ, अंत के अंदर जैसे ही आप 75 पर पुगोगे तो 75 से वो जैसे ही चढ़ेगा तो वो अंत पर पहुंच जाएगा, गिरेगा तो अगले मिनट लेकिन पहुंच जाएगा। तो कितने मिनट लगेंगे उसको दोस्तों, उसको लगेंगे आपके सॉरी उसको लगेंगे इक्यावन पौन पचास, हाँ दोस्तों इक्यावन मिनट लगेगी। ऑप्शन बी आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 46 की ओर। 4 कैमरू तथा 6 सेल फोनों का मूल्य है इक्यावन हजार तीन सौ पैंसठ रुपये। 12 कैमरू तथा 18 सेल फोनों का मूल्य कितना होगा दोस्तों? तो दोस्तों यहां पर सिंपल क्वेश्चन है, बस दिमाग लगाना है। करना क्या है, यहां पर क्या दिया है, 4 कैमरे, तो 3 गुणे कितने हो जाएंगे, 12 कैमरे। 6 सेल फोन तो 3 गुणे हो जाएंगे 18, तो इसको 3 से गुणा कर दो, आंसर आ जाएगा दोस्तों। और राइट आंसर 46 नंबर का आपके रहेगा, वो रहेगा एक लाख चौपन हजार पंचानवे रुपए दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47 की ओर। 24 बल्लू तथा 32 हॉकी स्टिक्स का मूल्य चौरासी सौ रुपए है। 3 बल्लू तथा 4 हॉकी स्टिक्स का मूल्य क्या होगा? बहुत सिंपल क्वेश्चन, बस दिमाग लगाओ, आंसर आ जाएगा। 8 का भाग दो दोस्तों, इसके अंदर 8 का भाग दो, 8 का भाग 3 बार, 3 बार जा रहा है, 8 का भाग 4 बार जा रहा है। पूछा किसने कहा, 3 बल्लू का तो 3 का, 4 हॉकी का तो 4 का, तो इसमें भी 8 का भाग दे दो दोस्तों। 8 का एक बार गया, एक बार गया दोस्तों 0, फिर 40 में 5 बार तो एक हजार पचास रुपये। ऑप्शन सी है वो आपका सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 48 की ओर। एक नल एक टंकी को 16 घंटे में भरता है, परंतु टंकी की तली में छेद होने के कारण 24 घंटों में भरी जाती है। भर तो 16 घंटे में सकता है, छेद होने की वजह से 24 घंटे लगते हैं। यदि टंकी पूरी भरी हुई हो तो छेद के कारण कितने देर में खाली हो जाएगी?
बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आठ घंटे उसको अगर अधिक लग रहे हैं भरते समय खाली होने में, तो कितने घंटे में वो पूरी खाली हो सकती है दोस्तों? तो 48 घंटे में वो पूरी खाली हो सकती है। तरीका लगाओ, अपने आप आंसर मिल जाएगा इस क्वेश्चन का। चलते हैं उन पचास नंबर क्वेश्चन की ओर। चार सौ पचहत्तर प्लस नौ सौ पचास का चौसठ प्रतिशत बराबर नौ सौ प्लस प्रश्नवाचक चिन्ह। इससे सिंपल सवाल तो कोई सा भी नहीं होगा दोस्तों। 950 का चौसठ प्रतिशत निकाल लो दोस्तों, सबसे पहले निकाल लिया, जोड़ लो, इधर से जोड़ लो, इसको इधर ले आओ, अपने आप आपको जो ये x मान लो, इसको x का मान आ जाएगा और x का मान आएगा एक सौ तिरासी आपके, निकाल के देख लेना दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर 50 की ओर। ममता के पास रुपए सौ तथा रुपए पचास के कुल पचासी नोट है, जिनका कुल मूल्य कुल मूल्य रुपए पांच हजार है। इनमें से पचास के नोट कितने हैं दोस्त? कुल पचासी नोट है उसके पास, सौ के और पचास के। अब आपको पूछे हैं कि कुल पांच हजार रुपए उसके पास है, तो पचास के नोट कितने हैं दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और रीजनिंग का भी क्वेश्चन है ये दोस्तों। तो कितने होंगे पचास के? सत्तर नोट होंगे दोस्तों। सत्तर के आधे कितने हो जाएंगे? पैंतीस सौ। और बच्चे कितने नोट? पंद्रह, तो पंद्रह को अगर सौ के नोट होंगे तो पंद्रह सौ, कितने हो जाएंगे? पांच हजार। ऑप्शन डी आपके सही रहेगा दोस्तों। ये चलते हैं आगे हम सामाजिक या जीके के क्वेश्चनों की ओर देखेंगे। जीके के क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन, निम्न में से राय सिंह की प्रस्तुति पंद्रह सौ तिरानवे ईस्वी का रचयिता कौन है? राव बिक्का, जैन मुनि श्यामरतन, राय सिंह, जैन मुनि जेता। कौन है दोस्तों? तो कौन है? जैन मुनि जेता, राय सिंह की प्रस्तुति के रचयिता। चलते हैं बावन नंबर क्वेश्चन की ओर। राजस्थान के किस अभिलेख से चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की जानकारी प्राप्त होती है? चित्तौड़ लेख उन्नीस सौ इकहत्तर, सॉरी नौ सौ इकहत्तर ईस्वी, प्रतापगढ़ शिलालेख नौ सौ छियालीस ईस्वी, ओसिया लेख नौ सौ छप्पन ईस्वी, इनमें से कोई नहीं। चार प्रमुख वर्णों के विभाजन की बात हो रही है तो यह रहेगा आपका ओसिया लेख, ऑप्शन सी सही रहेगा। चलते हैं क्वेश्चन नंबर तिरपन की ओर। राजस्थान राज्य के गठन के बाद एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राज्य में कितने जिले थे? अट्ठाईस, छब्बीस, चौबीस, इक्कीस। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को राजस्थान में कितने जिले थे दोस्तों? छब्बीस जिले थे दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौपन की ओर।
किस देशी रियासतों के एकीकरण से राजस्थान राज्य का निर्माण हुआ था? कितनी देशी रियासत? चौपन, बत्तीस, अठारह, उन्नीस। ये तो बहुत बार पढ़ा आपने दोस्तों। उन्नीस रियासत। कितनी रियासत थी? उन्नीस रियासत, तीन ठिकाने, एक केंद्र शासित प्रदेश दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर पचपन की ओर। नलियासर से आहत मुद्राएं, इंडो ग्रीक सिक्के एवं गुप्तकालीन चांदी के सिक्के के साथ साथ 105 तांबे की मुद्राएं भी मिली है। ये कहां स्थित है? माउंट आबू सिरोही में, पुष्कर अजमेर में, डीडवाना नागौर में, सांबर जयपुर में। तो कहां स्थित है दोस्तों ये? ये सांबर जयपुर में स्थित है दोस्तों। चलते हैं छप्पन नंबर क्वेश्चन की ओर। राजस्थान राज्य हथकरघा विकास निगम लिमिटेड का मुख्यालय कहां पर है तथा इसकी स्थापना कब हुई? अलवर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, जयपुर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, कोटा उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में, जोधपुर उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में। तो कब स्थापना हुई थी दोस्तों इसकी? इसकी स्थापना हुई थी जयपुर में उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में दोस्तों। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सत्तावन की ओर। राजस्थान का सबसे व्यस्तम राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? एन एच आठ, एन एच बारह, एन एच चौदह, एन एच पंद्रह। कौन सा है जो व्यस्तम राजमार्ग है? बहुत अच्छा दोस्तों, सही है आपका राष्ट्रीय राजमार्ग नंबर आठ जो अरावली के समानांतर चलता है। चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठावन की ओर। राजस्थान के राज्य पशु चिंकारा को राज्य पशु घोषित कब किया गया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। उन्नीस सौ अस्सी में, उन्नीस सौ इक्यासी में, उन्नीस सौ पचासी में, उन्नीस सौ इकहत्तर में। कब घोषित किया गया था? उन्नीस सौ इक्यासी में घोषित किया गया था। चलते हैं क्वेश्चन नंबर उनसाठ की ओर। राजस्थान की पाकिस्तान के साथ लगने वाले अंतर्राष्ट्रीय सीमा की लंबाई है कितनी है दोस्तों? एक हजार सत्तर किलोमीटर है दोस्तों। चलते हैं आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर, साठ नंबर क्वेश्चन। राजस्थान राज्य में कृषि राष्ट्रीय कृषि आयोग ने कितने जिलों को मरुस्थलीय माना है? तेईस, बाईस, ग्यारह, चौपन। अब दोस्तों बात यहां पर चौपन की होगी तो चौपन तो है ही नहीं जिले, गलत मान लो इसको। तो तेईस, बाईस या ग्यारह में से सही कमेंट करना है और साथ में बताना है ये मॉडल पेपर आपको कैसा लगा। अगर आपको पसंद आया तो कमेंट करके बताना जल्दी, आपके कमेंट पर निर्भर करेगा। मैं प्रतिदिन आपके लिए लाइव कमेंट रख दूंगा दोस्तों ये model paper. Right answer option C रहेगा। मरुस्थलीय कितने जिले माने हैं? ग्यारह जिले माने हैं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।